हेलो फ्रेंड्स तो स्वागत है आपका हमारे आज की इस रेसिपी वीडियो पे। और आज हम आपको बनाकर दिखाएंगे parwal masala recipe. इस रेसिपी को बनाने के लिए हमने लिए हैं सात से आठ पीस परवल। और सबसे पहले हम इन परवलों को एक चाकू की सहायता से कुछ इस तरीके से ऊपर ऊपर परवल को छील लेंगे। तो देख सकते हैं कुछ इस तरीके से हमें परवल को छील लेना है। परवल को छीलने के बाद अब इसके साइड से इस पर हम कट लगाएंगे। देखिए इस तरीके से हमें परवल के एक साइड से इस पर कट लगा लेना है। देख सकते हैं कुछ इस तरीके से परवल को हमने एक साइड से चीरा लगा दिया है और अब इसके जस्ट ऑपोजिट साइड से इसे सेम उसी तरह से इस परवल पर हम कट लगाएंगे। तो फ्रेंड्स, परवल को इसी तरह से हमें इसके दोनों साइड से हमें कट लगा लेना है, तब हमारी परवल कुछ इस तरीके से बनकर तैयार हो जाएगी। तो देख सकते हैं सारे परवलों को हमने अच्छे से छीलकर जैसा आपको दिखाया सेम उसी प्रकार इन सारे परवलों को हमने काट कर रख लिए हैं। अब जो इसके डंठल हैं, इसके डंठल को हमें हटा लेना है इस तरह से, और बीच में इसके थोड़ा सा चीरा लगा देंगे। इसी तरह से हमें सारे परवलों को काट कर तैयार करने हैं। अब हम एक गहरी कढ़ाई पर सरसों के तेल को डालेंगे और इसे गर्म होने देंगे। तेल के गर्म होने पर इस पे हम दो से तीन कटे हुए परवलों को डालेंगे और इसे मीडियम आंच पर चारों तरफ से बराबर पलटते हुए अच्छे से फ्राई करेंगे।
कुछ देर फ्राई करने के बाद परवल जब कुछ इस तरीके से फ्राई हो चुके हों, तब हम इसे कढ़ाई पर से निकालकर अलग रखेंगे। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर हमने सारे परवलों को सेम उसी तरीके से फ्राई करके रख लिया है। अब हम एक ग्राइंडर के जार को लेंगे और इस पर हम डालेंगे दो पीस मीडियम आकार के कटे हुए प्याज और इसके साथ हम डाल रहे हैं दो से तीन पीस कटी हुई हरी मिर्च। प्याज और हरे मिर्च को पीस कर तैयार कर लेना है। अब जो हमारे कढ़ाई पर बची हुई तेल है, उस पर हम एक चुटकी हींग डालेंगे और प्याज और हरे मिर्च का पेस्ट डालकर मीडियम आंच पर इसे हम दो तीन मिनट फ्राई करेंगे। प्याज को अच्छी तरह कुछ देर फ्राई करने के बाद अब इसके साथ में एक छोटी चम्मच अदरक लहसुन के पेस्ट को डालेंगे, एक छोटी चम्मच जीरा पाउडर लेंगे, आधी छोटी चम्मच काली मिर्च पाउडर, आधी छोटी चम्मच तीखी वाली लाल मिर्च पाउडर को डालेंगे, आधी छोटी चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च कलर के लिए यूज़ करेंगे, आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर और इन सभी मसालों के साथ एक पीस पके हुए टमाटर और एक छोटी चम्मच या अपने स्वाद अनुसार नमक को ऐड कर लेंगे। अब इन सारे मसालों को एक साथ मिक्स करते हुए इसे हम लो टू मीडियम फ्लेम पर इन मसालों को कम से कम पाँच से छः मिनट तक अच्छे से फ्राई करेंगे। पाँच छः मिनट मसालों को फ्राई करने के बाद इसके साथ में हम आधी छोटी चम्मच आमचूर पाउडर को डालेंगे और एक एक कर सारे फ्राई किए हुए परवलों को इन मसालों के साथ में ऐड कर लेंगे। अब हम गैस के फ्लेम को बिल्कुल कम करके इन फ्राई किए हुए परवलों को हल्के हाथों से धीरे-धीरे इन मसालों के साथ में कुछ देर मिक्स कर लेंगे।
कुछ देर के बाद अब आप देख सकते हैं परवल के साथ मसाले बिल्कुल अच्छी तरह से मिक्स हो चुके हैं। तो अब हम गैस के फ्लेम को बंद कर लेंगे और अब हमारी परवल मसाला बनकर तैयार हो चुकी है। तो फ्रेंड्स, ये रेसिपी आप लोगों को पसंद आई हो तो इसे लाइक करें और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।